Hello everyone, myself Chaudhary Shabeena. Let's continue with the chapter Force and Pressure. Dear students, आज का टॉपिक है Balanced and unbalanced force. बच्चों, इस वीडियो में हम पढ़ने वाले Balanced force क्या होता है, unbalanced force क्या होता है। तो उसके लिए एक एक्टिविटी करते हैं, ठीक है। उस एक्टिविटी से हमें समझ में आ जाएगा बहुत इजीली कि Balanced force क्या होता है, unbalanced force क्या होता है। तो एक टेबल लो, उस टेबल के बीच में एक बॉक्स रख दो, उस बॉक्स के दोनों एंड में रोप या फिर मोटा ट्रेड रोप लगा दो। जब आपने दोनों साइड पे रोप लगा दिया, इक्वल वेट्स दे दो उन लोगों को, ठीक है। फाइव फाइव के जीज के दो वेट्स दे दिए मैंने, इस साइड भी और इस साइड भी, तो मतलब अभी दोनों के पास टेन के जी का वेट है। अब मैं क्या करूँगी, अब मैं इस एंड पे एक और वेट डाल दूँगी फाइव के जी का। तो बच्चों अब क्या होगा, अब ये जो बॉक्स था ना, ये धीरे धीरे इस साइड मूव करने लगेगा, ठीक है, मोशन हो जाएगा, ये बॉक्स इस साइड मूव करेगा फटाक से, जैसे ही मैंने वेट लगाया। बच्चों जब ये वेट नॉर्मल मतलब दोनों साइड टेन टेन के जी था, तब ग्रेविटेशनल Force एक्ट हो रहा था इन दोनों पे, और वो ग्रेविटेशनल Force इक्वल था, इसलिए कोई मूवमेंट नहीं हो रहा था। अब जब मैंने यहाँ पे एक और वेट लगा दिया इस साइड, तो क्या हुआ, यहाँ पे ग्रेविटेशनल Force ज़्यादा एक्ट हो गया, इसलिए मोशन इस साइड हुआ। अगर मैं एक और वेट लगा देती हूँ तो इस साइड और, अ, Force एक्ट होगा और ये क्या होगा, और जल्दी वो जो बॉक्स है वो यहाँ आ जाएगा और ये ऊपर लिफ्ट हो जाएगा। तो बच्चों जब इक्वल था ये दोनों, मतलब Balanced force हो रहा था, मतलब दोनों साइड वेट बैलेंस थे, मतलब दोनों साइड वेट इक्वल थे। जब दोनों साइड वेट इक्वल थे तो वहाँ पे इक्वल Force अप्लाई हो रहा था, इक्वल ग्रेविटेशनल Force अप्लाई हो रहा था। अगर इक्वल ग्रेविटेशनल Force अप्लाई हो रहा था तो उसी को हम क्या बोलते हैं, Balanced force. अब बच्चों जिस साइड ज़्यादा वेट था, फिफ्टीन के जी था, एक साइड टेन के जी है, तो बच्चों जो फिफ्टीन के जी जिस साइड है ना, वहाँ पे ग्रेविटेशनल Force ज़्यादा एक्ट होगा, वहाँ पे ग्रेविटेशनल Force ज़्यादा एक्ट होगा तो क्या होगा, वो जो बॉक्स है वो फटाक से और इस साइड आ जाएगा जिस साइड ज़्यादा वेट है, ठीक है। जैसे ही वो बॉक्स इस साइड आएगा, ये वाला साइड ऊपर हो जाएगा, ये वाला साइड नीचे हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे अनइक्वल वेट्स होने के वजह से अनइक्वल फोर्सेस अप्लाई होंगे। जैसे ही अनइक्वल फोर्सेस अप्लाई होंगे तो ये क्या हो गया, unbalanced force हो गया, ठीक है बच्चों। तो सबसे पहले Balanced force क्या होता है, two forces acting on object are equal, मतलब जब ये जब ये वेट सिर्फ टेन के जी था तो क्या कोई मूवमेंट हुआ यहाँ पे? नहीं। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि दोनों इक्वल ग्रेविटेशनल Force इस पर एक्ट कर रहा था। जैसे ही एक वेट यहाँ पे ज़्यादा हुआ, ये क्या हो जाएगा? मूव करेगा इस साइड। क्यों? क्योंकि यहाँ पे अनइक्वल, अनइक्वल है ना, तो अगर अनइक्वल है तो अनइक्वल Force भी एक्ट करेगा। जैसे अनइक्वल Force एक्ट करेगा तो ये क्या हो जाएगा? Unbalanced force. बच्चों unbalanced force क्या होता है? Two force acting on an object are not equal. I hope ये आपको बहुत इजीली समझ में आ गया होगा। Balanced force मतलब जब दोनों वेट इक्वल थे तो इक्वल Force अप्लाई हो रहा था, ग्रेविटेशनल Force. जब इक्वल Force अप्लाई हो रहा था तो कोई मोशन नहीं हो रहा था, मतलब बैलेंस था। अब अनबैलेंस्ड मतलब एक वेट मैंने एक साइड ज़्यादा डाल दिया तो वो वाले साइड पे Force ज़्यादा हो गया और वो वाले साइड पे वो बॉक्स मूव करने लगा, मोशन हो गया। क्यों? क्योंकि इस साइड ज़्यादा Force अप्लाई हुआ, इस साइड कम। तो अनइक्वल वेट होने की वजह से अनइक्वल फोर्सेस भी अप्लाई हो गए। इसका मतलब है वो unbalanced force है।